स्नेह वर्ग के बाद अगर पूछा जाए कि सबसे प्रमुख जो वर्ग है स्नेह वर्ग के बाद वह कौन सा वर्ग है, तो आपके हिसाब से उत्तर क्या होगा? तो उसका उत्तर जो है हम कह सकते हैं कि शाक वर्ग होगा। कारण ये है कि शाक वर्ग जो है स्नेह वर्ग के पहले और जो धान्य वर्ग है, धान्य वर्ग में जो भी अनाज बताए गए हैं तो अनाजों में जो सबसे महत्वपूर्ण जो चीज़ें हैं उनके अंतर्गत दालें और जो अनाज हैं उनको रखा गया और उसी के बाद जो है स्नेह वर्ग है और स्नेह वर्ग के बाद जो है शाक वर्ग को सम्मिलित किया गया है। लेकिन अगर प्रश्न ऐसा बने कि धान्य वर्ग के बाद सबसे महत्वपूर्ण वर्ग कौन सा है, तो आप ये बताएंगे कि वह वर्ग जो है शाक वर्ग है, ठीक है। और जो स्नेह वर्ग है वो आहार उपयोगी वर्ग के अंतर्गत है, लेकिन वो आहार के अंतर्गत अन्य जो चीज़ें सम्मिलित की जा रही हैं, जैसे लवण द्रव्य हो गया, जो अन्य आहार उपयोगी वर्ग में आते हैं उनके अंतर्गत ही स्नेह को रखा गया। तो स्नेह में जैसे हमने क्लास में आपको बताया कि स्नेह की जब बात होगी तो घृत सर्व सर्वश्रेष्ठ स्नेह के अंतर्गत रखा जाएगा, और जबकि तैल की बात होगी तो तिल को सर्वश्रेष्ठ माना जाएगा। उसी तरह से जब धान्यक वर्ग की बात हो और उसमें धान्यक वर्ग में सर्वश्रेष्ठ की बात अगर की जाए या उनमें प्रमुख की बात की जाए तो धान्यक में धान पहले आ जाएगा, और अगर शंबी की अगर बात की जाए तो शंबी में मुग्ध आ जाएगा। सर्वश्रेष्ठ जो शंबी धान्य होगा उसमें मुग्ध आएगा। मुग्ध में मुग्ध जिसको मूंग बताया गया। उसी तरह अगर पूछा जाए कि धान्यक वर्ग में शूक धान्य और शंबी धान्य के बाद से प्रमुख वर्ग कौन सा है, तो शाक वर्ग है। तो इस क्लास में हम शाक वर्ग को ही कंप्लीट करेंगे। शाक का मतलब आपको स्वास्थ्यवृत्त में भी बताया गया, हमने वहाँ पे डिफाइन किया है कि शाक उन्हें कहेंगे जिन्हें पका कर के खाया जाता है, कच्चा नहीं खाया जाता है, उन्हें शाक कहा जाता है। और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से अगर देखा जाए, विज्ञान में आप लोगों ने पढ़ा होगा तो शाक जब भी बोला जाता है तो शाक सब्जी आप समझ लेते हो, तो उसी तरह से विवेचना समझिएगा। लेकिन यहाँ पे मुख्य उद्देश्य शाक वर्ग में समझाने का ये है कि यहाँ पे जो भी शाक सम्मिलित किए गए हैं वो सभी जो है पत्रक स्वरूप है, मतलब कि पत्ते की संरचना उनकी है। तो शाक वर्ग में जितने भी पत्ते हैं उनको सम्मिलित करेंगे। क्लास शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, शाक वर्ग लिखा हुआ है, परिचय इतना सा है जो कि मुख्य है, आपको एक लाइन में कवर भी करना है। शूक धान्य एवं शिम्बी धान्य के बाद आहार द्रव्यों में शाक वर्ग का प्रमुख स्थान है। प्रश्न अगर ऐसा बन जाए कि आहार वर्ग में शूक और शंभी धान्य के बाद से किसका प्रमुख स्थान है, तो आप बताएंगे शाक वर्ग का। ठीक है, उसके बाद से लवणांश एवं जलांश अधिक होने से शाक के अतियोग से इसमें दो चीज़ें अधिक होती हैं। शाक में या शाक वर्ग में जितने भी औषधि द्रव्य हैं उनमें दो चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं, जल का अंश और लवण का अंश, मतलब नमक का अंश और पानी का अंश बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए ये रक्त विकार, शोथ आदि जो है उत्पन्न कर सकते हैं। मतलब खून से संबंधित जो विकार हैं इनके ज़्यादा प्रयोग से, अब ऐसा नहीं कि आप कम प्रयोग करेंगे और आपको बीमारी हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये बहुत ज़्यादा फायदे वाला वर्ग है, हमारे शरीर में आयरन की एक तरह से बढ़ोतरी करता है, खून को भी अच्छा शुद्ध करता है, खून को भी बढ़ाता है। लेकिन अगर ज़्यादा प्रयोग करेंगे तो इसमें जो लवण की मात्रा है ज़्यादा है, पानी की मात्रा ज़्यादा है, जिससे खून खराब हो सकता है और शोथ आदि जो समस्या है वो उत्पन्न हो सकती है। इसके अतिरिक्त क्या है, पत्र एवं फल के माध्यम से अनेक विकार उत्पाद जीवाणु, आपको पहले से ही पता है कि हमने बताया कि शाक वर्ग है और पत्ते ही ज़्यादातर प्रयोग में लिए जाते हैं, तो पत्तों पे विभिन्न प्रकार के जंतु जो है निवास करते हैं, चाहे वो सूक्ष्म जीव हो गए, चाहे कीड़े मकोड़े हो गए, पत्तों से चिपके रहते हैं, उनको खाते हैं, उन पे ऊपर, उनके ऊपर निवास करते हैं, आश्रित रहते हैं। अब उन शाक को अगर हम काट करके खा रहे हैं तो वो कृमि हमारे शरीर में, जीवाणु और कृमि हमारे शरीर में प्रविष्ट हो जाते हैं, जिससे क्या होता है, प्रवाहिका मतलब कि लूज मोशन कह सकते हैं, कृमि आदि रोग उत्पन्न हो जाते हैं। तो एक तरह से इसका लाभ भी है। क्या जाना आपने कि शाक वर्ग का जो स्थान है महत्वपूर्ण है, लेकिन तीसरे नंबर पे है धान्यक वर्ग में जो शूक धान्य है और संबी धान्य है, उसके बाद से इसका प्रमुख स्थान है। इसमें सबसे ज़्यादा लवण के अंश होते हैं और जलीय अंश होते हैं, इसलिए ज़्यादा मात्रा में प्रयोग करेंगे तो रक्त विकार हो सकता है और इसके अतिरिक्त शोथ आदि उत्पन्न हो सकते हैं। इनके पत्तों पे जीवाणु और कृमियों की एक तरह से आश्रयभूत संरचना होती है, उन्हें हम प्रयोग करेंगे तो इनसे संबंधित जो रोग हैं हो सकते हैं। तो ये सामान्य सा परिचय हो गया शाक वर्ग का। इससे अगर चार पांच प्रश्न बन जाए तो आप आसानी से जवाब दे सकते हो। ठीक है, अगर वर्गीकरण की बात करेंगे तो चरक संहिता में इसका वर्गीकरण थोड़ा सा अलग है सुश्रुत से। चरक क्या कहते हैं, चरक संहिता में क्या वर्णन है, चरक संहिता में रस तथा दोष प्रभाव से इसका वर्गीकरण दिया गया है। मतलब शाक वर्ग का जो वर्गीकरण किया गया है वह किस माध्यम से किया गया है, वह रस और दोष प्रभाव के माध्यम से इनका वर्गीकरण, मतलब आधार जो वर्गीकरण का है चरक का वो दोष प्रभाव और रस है शाक का, शाक का रस और इनके जो दोष हैं, शरीरगत जो दोष हैं उसके अनुसार इनका वर्गीकरण किया गया है, जिसमें प्रकरण के अंत में जो वर्गीकरण किया गया उसके अंत में पत्ता मतलब पत्र, कंद मतलब उसकी जो जड़ होती है और फल का उल्लेख किया गया है। तो शाक में तीन चीज़ों का उल्लेख जो है प्रकरण में है, जिसको हम पत्ते के अंतर्गत रखे हैं, चरक संहिता के अंतर्गत उसे पत्ते के अंतर्गत रखा गया है, कंद के अंतर्गत रखा गया। अब देखिए मूल और कंद में डिफरेंट होता है। जड़ को हम नहीं खाते, मूल को नहीं खाते, लेकिन कंद को खाते हैं। जैसे गाजर कंद है, शकरकंद कंद है, मूली कंद है, तो जिसमें फूड मतलब कि भोजन इकट्ठा होता है, एकत्रित होता है, वो कंद है। तो कंद और फल का उल्लेख चरक संहिता में इनके वर्गीकरण के अंतर्गत अंत में किया गया है। चक्रपाणि आपको मैंने कई बार बताया है कि चरक संहिता के जो प्रणेता हैं चरक, उनको मानने वाले जो हैं चक्रपाणि हैं, उनकी संहिताओं का ज़्यादातर विश्लेषण इन्होंने ही किया है, तो इसलिए चक्रपाणि का नाम आता है। चक्रपाणि ने पुष्प को भी चाहे वह और आहार उपयोगी द्रव्य का अलग से वर्ग निर्धारित किया है। देखिए अब जो चक्रपाणि हैं उन्होंने शाक वर्ग में पुष्प को भी लेना चाहा है। क्या किया है? लेना चाहा है। आप यहाँ पे लिख सकते हैं लेना चाहा है, आहार योगी द्रव्य का अलग से वर्ग निर्धारित किया गया है। तो इन्होंने क्या किया है कि चरक से अलग हट करके शाक वर्ग में चक्रपाणि ने पुष्प को भी सम्मिलित किया। अगर प्रश्न बन जाए कि आचार्य चक्रपाणि ने चरक संहिता के अनुसरण के अंतर्गत शाक वर्ग में और कौन से विभागों को शाक के अंतर्गत सम्मिलित किया है, तो आप बताएंगे पुष्प को। और इसके अतिरिक्त क्या है, आहार योगी द्रव्य का अलग से वर्ग निर्धारित किया। मतलब कि चक्रपाणि ने शाक वर्ग में एक अलग से वर्ग निर्धारित किया है जिसको उन्होंने पुष्प के अंतर्गत रखा है। मतलब ऐसे शाकों को भी उल्लेखित किया है जिनके पुष्प का शाक बनाया जाता है, तो वो किसने सम्मिलित किया है, चक्रपाणि ने सम्मिलित किया है। अब देखते हैं सुश्रुत संहिता। तो सुश्रुत संहिता में शाक वर्ग को पांच अंगों में विभाजित किया गया है। यहाँ पे तो आप देखिए चरक ने बस अंत में प्रकरण जो दिया है विभाजन का या वर्गीकरण का, उसमें अंत में उन्होंने बस जो है विवेचना की है किसकी, पत्र की, कंद की और फल की। मतलब ये तीन विभाग में वर्णन कर रहे हैं, लेकिन चक्रपाणि अलग से आकर के जोड़ देते हैं पुष्प को भी। ठीक है, चरक संहिता में पांच अंगों में पहले ही विभाजित कर दिया गया है, पुष्प, पत्र, कंद, फल और नाल। नाल मतलब तने से समझ सकते हैं या कांड से समझ सकते हैं। किससे समझ सकते हैं? कांड या तने से। जैसे तंडुलीय होता है, अगर आप चौलाई बोले तो चौलाई में कांड होता है, तना होता है, उसकी भी शाक बनाई जाती है। तो इस हिसाब से सुश्रुत संहिता में पांच विभागों में शाक वर्ग को विभाजित किया गया। अब मेरे हिसाब से तो इसमें और कुछ समझना रह नहीं गया है, आपको समझ में आया ही होगा। प्रकरण की बात या चरक की बात या सुश्रुत संहिता की जो बात है वो समझ में आया होगा। तो अब इसमें और कुछ अवशेष नहीं है कि नहीं आपको ना समझ में आया, हम सही तरीके से नहीं समझाएं आपको, इसमें टोटली आपको ये चीज़ कंफर्म हो गई होगी कि किस हिसाब से आपको समझना है। अब आगे की ओर अगर चलेंगे तो एक चीज़ और ध्यान में रखना है कि हरित वर्ग और आहार योगी वर्ग का पिपलादि गण में समाविष्ट किया है किसने? यह सुश्रुत की बात हो रही है, फिर से किसकी बात हो रही है? सुश्रुत की। तो सुश्रुत ने क्या किया है कि जो शाक वर्ग है उसको पांच विभागों में विभाजित कर दिया है, जिसमें पुष्प की बात की गई है, पत्र की बात की गई है, फल की बात की गई है, कंद की बात की गई है, ठीक है। तो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, और नाल की भी बात की गई है, तो पांच चीज़ों की बात उन्होंने की है। उसके अतिरिक्त वो कह रहे हैं कि हरित वर्ग और आहार योगी वर्ग का पिपलादिगण में समाविष्ट भी इनके द्वारा किया गया। हरित वर्ग मतलब जो हरे साग सब्जी हैं जिनको कच्चा खाया जाता है वो हरित वर्ग में रखे हैं, और आहार योगी में जैसे लवण हो गया, स्नेह हो गया, इसको भी इन्होंने पिपलादिगण में समाविष्ट कर दिया है, ठीक है। उसके बाद एक और आचार्य आते हैं जिनका नाम है आचार्य भाव प्रकाश। तो भाव प्रकाश मिश्र ने अपनी संहिता या अपना जो ग्रंथ है भाव प्रकाश में वो कह रहे हैं कि शाक के छह प्रकार हैं। कितने प्रकार हैं? छह प्रकार हैं। ये कहते हैं कि शाक के छह प्रकार की विवेचना की गई है, जिसमें पहला जो वर्ग है वो पत्र है, दूसरा पुष्प है, तीसरा फल है, चौथा नाल है, पांचवा कंद है और छठवां संस्वेदज है। अब यहाँ पे हमें इतनी चीज़ें तो समझ में आ गई, सुश्रुत ने जो पांच चीज़ें बताई थी, लेकिन छठवां समझने में थोड़ी सी दिक्कत है। कारण यह है कि ये थोड़ा सा भिन्न है। संस्वेदज कह रहा है तो संस्वेदज का मतलब ये जहाँ से नई कोपलें प्रकट हो रही हैं, जहाँ से नए विभाग उद्देशित हो रहे हैं, निकल रहे हैं, उद्धृत हो रहे हैं, नए विभाग निकल रहे हैं, उसे संस्वेदज कह दिया गया है। तो इस तरह से छह विभाग जो है भाव प्रकाश मिश्र जो है वो बताते हैं, ठीक है, अपनी संहिता भाव प्रकाश में। अब यहाँ से कुछ समझने वाली ज़्यादातर आपको दिमाग में रखना है, दिया भी है कि ये एक दूसरे की अपेक्षा उत्तरोत्तर गुरु होते हैं, गुरु होता है। देखिए अब कहने का मतलब यहाँ पे ये वाली लाइन समझनी जरूरी है। कह रहा है यह एक दूसरे की अपेक्षा उत्तरोत्तर गुरु होता है। उत्तरोत्तर का मतलब जितने बाद में चलते जाएंगे एक का गुण दूसरे से गुरु होता जाएगा। कहने का मतलब यह है पत्र, पत्र अगर हम प्रयोग में ले रहे हैं, शाक वर्ग में अगर हम पत्र को प्रयोग में ले रहे हैं, पत्ते को खा रहे हैं, तो ये कम गुरु होगा। लेकिन जैसे ही हम बाद में जाएंगे पुष्प की ओर तो ये ज़्यादा गुरु होगा, फल और गुरु होगा, नाल और गुरु होगा, कंद और गुरु होगा, और सबसे गुरु होगा संस्वेदज, ठीक है।
तो इस तरह से इस चीज़ को भी दिमाग में रखिएगा। गुड़ की बात करेंगे तो जैसे आपको स्नेह वर्ग में बताया गया है कि सभी समूहों को एक साथ एक जगह पे परिभाषित किया जाता है, एक जगह परिचय बताया जाता है, तो उसी तरह आप समझ लीजिएगा शाक वर्ग के जितने भी वर्ग में जितने भी पौधे हैं, जितने भी वनस्पतियों को सम्मिलित किया गया है, उन सब का गुण का समायोजन एक साथ किया गया। अब भिन्न भिन्न का अलग अलग बताया जाएगा, लेकिन पहले सामूहिक समझ लीजिए। गुड़ अगर समझें तो गुरु होता है, रुच होता है और विष्टंभक है। शाक वर्ग का गुण क्या है? गुरु है, रुच है, मतलब स्निग्धता की कमी करता है, शरीर में मृदुता को कम करता है, और विष्टंभक है, बिष्ट को बांधता है। बिष्ट मतलब बिष्टा कह सकते हैं, मल कह सकते हैं, मल को बांधता है, ठीक है, मतलब लूज मोशन नहीं करने देगा, बांध करके रखेगा उसको। कर्म क्या है इसका? सृष्ट वीर्ण मूत्र प्रवृत्ति, मतलब कहने का ये है, विष्टंभक कहने का मतलब बिष्ट को बांधता है। अगर बिष्ट प्रवाह हो रहा है, बाहर तेजी से आ रहा है, तो उसको रोकने का भी प्रयत्न करता है, और अगर नहीं त्याग हो रहा है तो उसकी प्रवृत्ति भी लाता है, त्याग करने का भी जो कार्य है करता है। सारक है मतलब दोषों के शरीर से निर्मूलन का कार्य भी इसके द्वारा किया जाता है। शरीर स्थिति अस्थि का भेदन करने वाला, मतलब शरीर स्थित मतलब शरीर के अंतर्गत जो हड्डियां हैं उनका भेदन करने वाला है, अर्थात क्षारता को नष्ट करने वाला है। कहने का मतलब यह है कि हड्डियों में अगर जकड़न है, अंगों में अगर जकड़न है अस्थियों के अंतर्गत, तो उन्हें ये पूरी तरह से भेदित करता है और सही करता है, ठीक है। नेत्र की शक्ति, रक्त, शुक्र, बुद्धि, स्मरण शक्ति मतलब यादाश्त तथा गति को नष्ट करने वाला है। अकाल में बाल सफ़ेद करने वाला होता है। कहने का मतलब यह है कि इतने तो गुण होते हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त जो है अवगुण भी हैं। नेत्र की शक्ति, रक्त, शुक्र, बुद्धि, स्मरण शक्ति तथा गति को नष्ट करने वाला है, परंतु कब? अकाल में बाल सफ़ेद करने वाला होता है। मतलब कहने का यह है, अगर सीजनल हम प्रयोग कर रहे हैं, ऋतु के अनुसार अगर प्रयोग कर रहे हैं तो लाभ होता है। वैसे शाक में एक कमी देखने को ये मिलती है, आँखों की शक्ति के लिए थोड़ा सा ये कमज़ोर है, काम कम करता है, खून के लिए ख़राब है, ज़्यादा नुकसान करेगा अगर हम अतियोग, शुरू में ही बताएं, ज़्यादा मात्रा में लेंगे तो शुक्र के लिए भी हानिकारक है, बुद्धि के लिए, स्मरण शक्ति के लिए भी है, और अकाल बिना समय के अगर हम शाक का प्रयोग करते हैं तो यह बाल को भी सफ़ेद कर देता है, ठीक है। इतनी कमियां इसमें हैं, लेकिन अगर अतियोग प्रयोग करेंगे, अकाल प्रयोग करेंगे, बिना।